हेलो फ्रेंड, मैं ममता अपने channel Mamta Mishra and cooking में आप सबों का स्वागत करती हूँ। फ्रेंड, आज मैं समोसे से भी ज़्यादा स्पाइसी और क्रंची रेसिपी बनाने जा रही हूँ, Bread Cutlet. नाम सुन के मुंह में पानी आ रहा है ना? तो चलिए स्टार्ट करते हैं Bread Cutlet बनाना।
Bread Cutlet बनाने के लिए सबसे ज़रूरी जो इंग्रेडिएंट है वो है आलू। आलू आप चार मीडियम साइज़ के लीजिएगा और उसको बॉयल कर लीजिएगा। बॉयल करके उसको हाथ से छील के हाथ से आप छोटे-छोटे पीसेस कर लीजिएगा, हाथ से ही कीजिएगा। ज़्यादा पेस्ट भी नहीं बनाना है और बहुत बड़ा भी नहीं रखना है। आलू के साथ हम लोग हरी मिर्च ले लेंगे। चार से पाँच हरी मिर्च मैंने बारीक कट करके ले लिया है। और ये मैंने एक बाउल मटर लिया है, हरा मटर। और छौंक के लिए मैंने जीरा और राई दोनों को ही लिया है। और साथ में मैं हींग भी ले ली है। हींग जो बहुत ज़रूरी होता है, प्राय खाना में आप हींग डालिए, ये पेट के लिए बहुत ही अच्छा होता है, तो हींग भी आप ले लीजिए। और साथ में मैंने कड़ी पत्ते के लीव्स भी लिए हुए हैं। और ये मैंने मूंगफली भी लिया हुआ है। मूंगफली ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा ही लिया है। इसको अच्छी तरह से भून के और फिर इसके छिलके हटा के मैंने ले लिए हैं। और ये हल्दी लिया है थोड़ा सा, एक पिंच। और साथ में मैंने ये आ, मसाला है, ये मसाला हम लोग जीरा और धनिया को अलग-अलग भून के फिर थोड़ा सा मिर्ची भून के सबको एक साथ पीस के बनाते हैं। तो ये मसाला मैंने ले लिया है थोड़ा सा। और ये नमक लिया है मैंने, आ, नमक मैंने ज़्यादा नहीं लिया है, आप अपने स्वाद अनुसार नमक डाल सकते हैं।
अब एक पैन लेंगे और उसमें दो से तीन चम्मच सरसों का तेल डालेंगे। ज़रूरी नहीं है कि आप सरसों का तेल ही डालें, जो भी तेल आपके पास अवेलेबल हो, रिफाइंड ऑयल या कोकोनट ऑयल, कोई भी आप उसको यूज कर सकते हैं। फिर इसमें हम लोग हींग डालेंगे और जीरा और सरसों को भी डाल देंगे। जब ये तड़कने लगे ना जीरा और सरसों, तब हम इसमें हरी मिर्च डालेंगे और हरी मिर्च को एक से दो मिनट तक भूनेंगे। एक मिनट के बाद इसमें हम लोग मटर डाल देंगे। अब मटर को भी एक से दो मिनट तक भूनेंगे।
अब इसी टाइम पे हम एक मिनट भूनने के बाद हल्दी डाल देंगे।
अब इसमें हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार ही डालिएगा, जो जैसा खाता है वैसे ही नमक डालें। तो मैंने थोड़ा सा नमक डाल दिया इसमें। अब मैं आलू के जो टुकड़े हैं ना, मैंने जो पीसेस करके रखे थे वो क्या पूरा का पूरा मैं डाल दी हूँ और इसको अच्छी तरह से मिक्स करूँगी। आलू के टुकड़े डालने के दो तीन मिनट तक आप अच्छी तरह से मिक्स कीजिएगा। अब ये अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अब इसमें हम लोग जो मसाला बनाया था ना मैंने, वो मसाला डाल देंगे। वो एक चम्मच के करीब ये मसाला भी डालेंगे। अब इसको अच्छी तरह से चला लेंगे और साथ में मूंगफली जो हम लोगों ने निकाला था ना, वो मूंगफली के दाने डाल देंगे।
अब बस ये बन के रेडी है। आप इसको एक से दो मिनट तक अच्छी तरह से चलाइए, जिससे पूरा मसाला चारों तरफ फैल जाए। अब ये बन के बिल्कुल रेडी है। अब धनिया के पत्ती इसमें डाल देंगे और उसको भी थोड़ा मिक्स करके फिर इसको ढक करके रख देंगे। ढक के गैस का नॉब भी बंद कर देंगे। इसको रखना थोड़ी देर ज़रूरी है क्योंकि ये ठंडा हो जाएगा तो भरने में आसानी रहेगी। अब ये देखिए ठंडा हो गया है। अब इसमें से थोड़ा-थोड़ा मिश्रण लेके चाहे तो गोलाकार भी आप शेप बना सकते हैं बॉल जैसा, और नहीं तो थोड़ा लंबा शेप भी बना सकते हैं। मैं थोड़ा लंबा लंबा ही शेप बनाऊंगी। देखिए एक मेरा हो गया है, अब मैं दूसरा बना रही हूँ। ऐसे ही करके आप सारे के सारे बना लीजिए। देखिए सब बन गए हैं मेरे और अब इसको एक साइड में रख दीजिए। अब फिलिंग को भरने के लिए हम ब्रेड के जो चारों किनारे हैं ना, वो हम कट कर लेंगे। रेड वाला पोर्शन छुरी के सहायता से आप अच्छी तरह से कट कर लीजिएगा। और फिर एक, एक सिर्फ ब्रेड को लीजिएगा और उसमें थोड़ा सा हल्का सिर्फ पानी को टच कीजिएगा, ज़्यादा डीप नहीं करना है, थोड़ा टच करना है। और फिर इसको अच्छी तरह से हाथ से प्रेस कर करके इसके पूरी पानी को निकाल दीजिए। हाँ देखिए इस तरह से पूरा पानी मैंने निकाल दिया है। और अब इसमें मैं फीलिंग डाल के इसको चारों तरफ से बंद करूँगी। एक एक्स्ट्रा ब्रेड का पीसेज ले लीजिएगा और कहीं गैप रह जाए ना तो उसको पानी में भिंगा के निचोड़ के बंद कर दीजिएगा। ऐसे ही करके हम सारे का बना देंगे। देखिए मैंने सबका बना दिया है, छः के छः पीसेस को बना दिए हैं। और अब हम लोग इसको सेट करने के लिए आधा एक घंटा छोड़ देंगे। आधा एक घंटा छोड़ने से क्या होगा, इसका जो ऊपर का सरफेस है ना वो सूख जाएगा। और ये सूख जाएगा तो हमें तलने में बहुत आराम रहेगा और बहुत ही क्रिस्पी होगा। अब आधा घंटा हो गया है। अब देखिए ये दिखने में आपको दिख ही रहा है कि ऊपर से पूरा सूख गया है पानी। अब हम एक कढ़ाई लेंगे या पैन लेंगे और उसमें हम ऑयल गरम करेंगे। ऑयल जब अच्छा गरम हो जाए तो एक एक करके सारे आप चार पांच एक साथ आप तल सकते हैं। और तुरंत इसको पलटिएगा मत, थोड़ा सा टाइम दीजिएगा ताकि ये ऊपर तक तेल इसके चढ़ जाए। फिर आप एक एक करके पलट लीजिएगा। और देखिए इस तरह से गोल्डन चम्मच के सहायता से आप इसको पलट लीजिएगा और गोल्डन होने तक इसको तलिएगा, ज़्यादा लाल मत कीजिएगा। देखिए ये जो दिख रहा है ना एकदम करेक्ट है, इतना ही लाल हमें निकालना है। अब मैं इसको सर्व करके दोनों चटनियों के साथ आपको दिखाती हूँ। देखिए ये कितना क्रंची हुआ है, ये अभी आप आवाज़ सुनेंगे।
देखिए आवाज़ सुनिए आप, कितना क्रिस्पी है।
अब मैं आपको तोड़ के दिखा रही हूँ कि ये कितना क्रंची और कितना अंदर तक भरा हुआ है। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आती है तो सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। साथ ही कमेंट सेक्शन में जाके पॉजिटिव निगेटिव जो भी आपको अच्छा लगता है वो कमेंट कीजिए, तभी तो हम अपने में इम्प्रूवमेंट ला पाएंगे। इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.